Hello नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी? आप सभी का सुदर्शन क्लासेज के यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत, अभिनंदन, आभार। मैं आपके बीच राम सैनी जो बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आया हूं कि एक और भर्ती, क्योंकि अभी हम दो भर्तियों से यानी दो भर्तियों के नोटिफिकेशन देखकर आए ही थे इन्हीं दिनों में और उनकी तैयारी में लगे हुए थे, और आज एक और paramedical की शानदार vacancy आपके बीच आई है, जिसमें Ram Manohar Lohia यानी आरएमएल Hospital Lucknow. तो यहाँ पे नाम से देखकर आपको ये नहीं लगाना है पता कि लखनऊ की ये भर्ती है। लखनऊ के अलावा इसमें ऑल इंडिया के सभी कैंडिडेट इसका फॉर्म भर सकते हैं। तो Ram Manohar Lohia Hospital Lucknow में जो paramedical की यानी शानदार vacancy आई है, उसकी सारी पोस्ट के बारे में यानी paramedical की कौन कौन सी पोस्ट आई है, lab technician, radiographer, nursing, OT technician, इनके अलावा भी जो सारी पोस्ट आई है उनके बारे में मैं आपके बीच में सूचना लेकर आया हूं। और <clears throat> जो हम बात करेंगे इसके बारे में कि इसमें क्या योग्यता इन्होंने मांगी है और क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, इसमें सैलरी कितनी क्या होगी, सर इसमें पेपर कैसा आएगा और सिलेबस क्या रहने वाला है, क्या पार्ट ए पार्ट बी जो rrb paramedical में पूछा है क्या वैसा ही रहने वाला है या नेगेटिव मार्किंग का भी कोई रोल है। तो सारी सारी चीज़ें अपन वीडियो के थ्रू बात करेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो बिल्कुल लाइक कीजिएगा और उसके बाद आपको क्या करना है कि टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है, जिसके ऊपर मैं सारी इन्फॉर्मेशन और जो थ्योरी की क्लासेज आपको पढ़ा रहा हूं और एनाटॉमी आपको करवाने वाला हूं, और उसके साथ ही सारे सब्जेक्ट जो Radiographer और लैब टेक्नीशियन, नर्सिंग और paramedical के अदर डिप्लोमा के लिए भी मैं यूट्यूब के ऊपर लाने वाला हूं सारी क्लासें। और उसके अंदर अपन कड़ी से कड़ी मिलाते हुए ऐसे चुटकियों में एनाटॉमी को याद करेंगे। अगर आपको देखना है तो पहले वाली क्लास में आप देख सकते हो कि कैसे हम एनाटॉमी को अपन उंगलियों के ऊपर याद करने वाले हैं। तो सुदर्शन क्लासेज के नाम से जो टेलीग्राम चैनल है भाई उसको आप ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और उसके साथ ही इंफॉर्मेशन की अपन बात करेंगे, यानी कि हम बात करें <clears throat> ये जो डायरेक्ट रिक्वायरमेंट जो भर्ती आई है भाई Ram Manohar Lohia हॉस्पिटल की, उसके बारे में बात करें तो इसका जो भाई इसका जो परीक्षा का पैटर्न रहने वाला है, इन्होंने कहा है कि ये सीआरटी यानी कॉमन रिक्रूटमेंट टेस्ट, बात करें अगर अपन की कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम रहने वाला है, ऑनलाइन पेपर रहने वाला है। इसके अलावा इसके अंदर बात करें तो इन्होंने सीधी भर्ती लिखी है कि विभिन्न रिक्त पदों पर सीधी भर्ती की बात की है, जिसका ऑनलाइन आवेदन पत्र की बात करें तो मार्च 2024 के तृतीय या चतुर्थ सप्ताह में इसका क्या हो जाएगा भाई, ये जो फॉर्म है भाई ओपन हो जाएगा, यानी फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे। इसके बाद अपन बात करें कि इन्होंने वेबसाइट भी दी है जिसमें <clears throat> जिसमें दे रखा है कि W W W dot doctor R M L I M S dot A C dot in, यानी जो वेबसाइट दी है भाई W W W dot doctor doctor R M L R M L I M S dot A C dot in. तो ये वेबसाइट इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है भाई, इसका आप ध्यान रखें। और इन्होंने इसके ऊपर सारी जानकारी और ये नोटिफिकेशन भी दे रखा है। उसके बाद अपन मोटे मोटे तौर पर नोटिफिकेशन की बात करें, जो इन्फॉर्मेशन हमारे लिए उपयोगी है उसकी अगर बात करें भाई, तो देखो <clears throat> इन्होंने कहा कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम ये रहने वाला है, बिल्कुल सही है। और आवेदन आपको बता ही दिया है, मार्च के तृतीय या चतुर्थ सप्ताह की बात कर रहे हैं। इसके बाद हम बात करें भाई कि कौन कौन सी पोस्ट है, तो यहाँ पे देखो इन्होंने पहले दिया है आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया। तो आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया को निम्नलिखित पांच भागों में इन्होंने बताया है कि अभ्यर्थी सबसे पहले <coughs> रजिस्ट्रेशन यानी कैंडिडेट का रजिस्ट्रेशन होने वाला है। उसके बाद इन्होंने कहा है filling remaining part of form, form को आपको भरना है, फोटो, हस्ताक्षर, यानी जो सारे अपन फॉर्म भरते हैं भाई वो बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको भरनी है। यहाँ से आप बिल्कुल पढ़ के फिर उसको अप्लाई करना। अपन बात करते हैं भाई पोस्टों के लिए, यानी कि कौन कौन सी पोस्ट अगर आई है, तो देखो <clears throat> बिल्कुल अगर अपन पोस्टों की बात करें भाई कि कौन कौन सी पोस्ट आई है, तो देखो मैं आपको बताता हूँ भाई नंबर ऑफ पोस्ट के बारे में, यानी सर हमारे लिए कौन कौन सी पोस्ट जो रहने वाली है भाई उसकी अगर अपन बात करें तो देखो सबसे पहले पोस्ट दे रखी है इसमें टेक्निकल ऑफिसर की, यानी परफ्यूजनल टेक्नोलॉजी की दे रखी है, डाइटिशियन की दे रखी है, ऑप्थेल्मिक टेक्नीशियन, ऑप्थेल्मोलॉजी वाले स्टूडेंट के लिए भाई ऑप्थेल्मिक टेक्नीशियन की पोस्ट भी आई है, यानी कि ऑप्थेल्मिक की पोस्ट बिल्कुल कम आती है तो ऑप्थेल्मिक टेक्नीशियन की पोस्ट भी आई है। इसके बाद टेक्निकल असिस्टेंट ईएनटी डिपार्टमेंट या टेक्नीशियन रेडियोलॉजी Radiographer के लिए, टेक्नीशियन रेडियोथेरेपी रेडियोथेरेपी के लिए Radiographer की post, junior occupational therapist, junior physiotherapist की पोस्ट भी है इसमें, और टेक्निकल ऑफिसर बायोमेडिकल के लिए, और मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी, बिल्कुल medical lab technology lab technician की अगर बात करें तो उसकी भी पोस्ट शामिल है। अगर मैं बात करूं भाई कौन कौन सी पोस्ट जो हमारे लिए रहने वाली है, यानी paramedical की अगर बात करें अपन की paramedical डिप्लोमा और डिग्री में कौन कौन सी पोस्ट आई। हाँ एक चीज और बता दूं कि paramedical paramedical डिग्री के लिए इसमें अलग पोस्ट है और डिप्लोमा वालों के लिए भी अलग पोस्ट है, यानी इसको ग्रुप बी और सी में डिवाइड करेगा। नोटिफिकेशन को अच्छे से देखिएगा। उसके बाद बात करें, अभी हम क्वालिफिकेशन की बात भी करेंगे, पोस्ट की जानकारी के बाद क्वालिफिकेशन की तरफ चलेंगे कि क्या डिग्री वाली कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है, डिप्लोमा वाला किसके लिए अप्लाई कर सकता है। बिल्कुल, तो मैं बात कर रहा था मैं बात कर रहा था कि paramedical के कौन कौन से, तो हम बात करें कि एक तो आ गया इसमें ऑप्थेल्मोलॉजी, कौन आ गया, यानी कि ऑप्थो टेक्नीशियन के बारे में। इसके बाद Radiographer के लिए, Radiographer के लिए, और इसके बाद अगर अपन बात करें lab technician के लिए, किसके लिए, lab technician के लिए। फिर हम बात करें तो इसमें फिजियोथेरेपिस्ट की भी पोस्ट आई है भाई, फिजियोथेरेपिस्ट की भी आई है, डाइटिशियन की भी आई है, और इसके साथ ही ऑक्यूपेशनल थेरेपी की पोस्ट भी आई है।
फिर देखो भाई <clears throat> अब हम बात करते हैं कि इनका वेतन यानी पे मैट्रिक्स क्या रहने वाला है। तो देखो लेवल सेवन वालों के लिए, लेवल सेवन के लिए इन्होंने दिया है भाई <clears throat> चौवालीस हजार नौ सौ से एक लाख बयालीस हजार चार सौ। और paramedical कैटेगरीज के लिए लेवल जो सिक्स है, paramedical कैटेगरी की बात करूं तो पैंतीस हजार चार सौ से एक लाख बारह हजार चार सौ रहने वाला है। और इसके अंदर देखिएगा क्या दिया इन्होंने कि पैंतीस हजार चार सौ plus other allowance as admissible, तो पैंतीस हजार चार सौ तो बेसिक रहने वाली है और अदर अलाउंस उसके अंदर ऐड होंगे तो पचपन छप्पन हजार सैलरी बिल्कुल बनने वाली है। तो बहुत शानदार पोस्ट है आपके लिए, इसकी तैयारी जरूर कीजिएगा बिल्कुल। इसके बाद बात करें अपन की इसके अंदर क्या क्या शैक्षणिक यानी कि योग्यता है भाई, क्या क्या रहने वाली है उसकी बात करें अपन तो देखो <clears throat> हम बात करते हैं paramedical कैटेगरी के लिए। तो डाइटिशियन की अगर बात करूँ तो इसमें एमएससी दे रखी है फूड और न्यूट्रिशन में, और ऑप्थेल्मिक टेक्नीशियन के लिए बिल्कुल देखो बीएससी लिख रखा है। अभी मैंने आपको कहा था कि डिग्री के लिए अलग पोस्टें हैं, ये डिग्री के लिए, डिप्लोमा के लिए अलग पोस्टें आई है, <clears throat> तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा इसका। फिर बात करें रेडियोलॉजी और रेडियोथेरेपी के लिए तो यहाँ पे भी इन्होंने मांगा है ten plus two with science subject, और फिर इन्होंने यहाँ पे दिया है diploma two years in radiography और one year experience as a radiographer और बीएससी यानी थ्री ईयर ड्यूरेशन कोर्स, <clears throat> यानी कि बीआरटी की बात कर रहा है और डीआरटी वाला अगर कर रहा है इसमें तो one year one year experience की बात हो रही है, वन ईयर का एक्सपीरियंस चाहिए। फिर टेक्नीशियन रेडियोथेरेपी की इसमें बात करें तो सेम एज वही है जो रेडियोलॉजी और रेडियोथेरेपी दोनों में रहने वाला है, यानी कि डिग्री, डिप्लोमा और एक साल का एक्सपीरियंस ये कंपलसरी है इस पोस्ट के लिए। इसके बाद अगर अपन बात करें भाई <coughs> जूनियर फिजियोथेरेपिस्ट के लिए तो इंटर साइंस फ्रॉम रिकॉग्नाइज यानी साइंस बैकग्राउंड होना चाहिए, और बीपीटी के साथ साथ भाई एमपीटी भी मांगी है, बीपीसी बीपीटी के साथ साथ एमपीटी यानी मास्टर डिग्री इन फिजियोथेरेपी, तो एमपीटी वाला कैंडिडेट फिजियोथेरेपिस्ट के पोस्ट के लिए भाई अप्लाई कर सकता है। और उसके बाद बात करें मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी, बिल्कुल शानदार पोस्ट है। मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट की बात करें तो इसमें भी B M L T bachelor of medical lab technology जो भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए भाई। और अगर एक्सपीरियंस अटैच कर रहे हो तो एक्सपीरियंस मिनिमम सौ बेड हॉस्पिटल वाले में ही काम किया हुआ है तो ही काम आने वाला, यानी उसके अलावा नहीं चलेगा भाई। तो इतनी सारी चीज़ें <clears throat> जो है भाई मेडिकल लैब टेक्नोलॉजिस्ट की पोस्ट के लिए। फिर अगर अपन बात करें <clears throat> अगर अपन बात करें आयु सीमा की तो उपरोक्त सारणी में उल्लेखित सभी पोस्टों की बात कर रहे हैं कि प्राप्त आवेदन प्राप्त करने की अंतिम तिथि को अठारह वर्ष की आयु प्राप्त कर ली हो और अधिक आयु इन्होंने कहा है कि 40 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो इन्होंने कहा कि मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम की बात की है इन्होंने कि 40 साल से अधिक नहीं होनी चाहिए। तो एज रेशियो ये भाई पता कर लेना आप।
40 साल से ज़्यादा वाला इसका फॉर्म नहीं भर पाएगा और 18 से कम वाला भी इसका फॉर्म नहीं भर पाए। बिल्कुल। <clears throat> इसके बाद अगर अपन बात करें भाई <clears throat> कि क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग और पेपर का पैटर्न कैसा होने वाला है, तो पेपर के पैटर्न की तरफ चलते हैं अपन। <coughs> तो देखो <clears throat> paper के पैटर्न की अगर बात करें, इन्होंने कहा कि सीआरटी या computer based will be held, test would be conduct in bilingual. सबसे पहले तो इन्होंने कहा कि पेपर पैटर्न की अगर मैं बात करूं, पेपर पैटर्न यानी पेपर कैसा रहने वाला है उसकी अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले ही आ गया कि बोथ लैंग्वेज के अंदर रहने वाला है। कैसे रहने वाला है ये? बोथ लैंग्वेज के अंदर, बोथ लैंग्वेज हिंदी और हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों में ही ये रहने वाला है। उसके अलावा इन्होंने कहा कि <clears throat> सौ मार्क्स का होगा ये, सौ मार्क्स का पेपर होगा भाई, हंड्रेड मार्क्स का पेपर, और पेपर का टाइम दिया है इन्होंने दो घंटे का टाइम दिया है। तो ये इंपॉर्टेंट है भाई, ध्यान रख लेना तीनों पॉइंट। इसके साथ ही इन्होंने कहा, <clears throat> इन्होंने ये कहा कि साठ और चालीस का रेशियो रहने वाला है। कितना रहने वाला है? साठ और चालीस का। अब साठ और चालीस क्या है? तो साठ नंबर का आपके जो क्वालिफाई यानी कि डिग्री वाला पोर्शन रहने वाला है, और चालीस में अदर पोर्शन। अदर पोर्शन में भी क्या क्या रहने वाला है? अदर पोर्शन की बात करें तो जैसे इन्होंने कहा कि साठ मार्क्स आपका सब्जेक्टिव पार्ट आ जाएगा, और टेन मार्क्स के लिए जनरल इंग्लिश आ गई, टेन मार्क्स की जनरल नॉलेज आ गई, दस मार्क्स की रीजनिंग आ गई और दस की आ गई मैथमेटिक्स। बिल्कुल रेलवे rrb paramedical और इसमें कोई अंतर नहीं है। तो शानदार तैयारी हो सकते हो, यानी कि एक पंथ दो काज वाली बातें आ गई है। कैसे आ गई कि तैयारी एक बार करनी है, एग्जाम तीनों चारों पोस्ट तीनों चारों भर्तियों के अंदर देना है। बिल्कुल जो मैथ इंग्लिश और रीजनिंग यानी जीके सब की बात वहां पे भी हुई थी, और वहां पे सत्तर नंबर का क्वालिफिकेशन का पार्ट था, तो यहाँ पे साठ नंबर का है, तो कोई दिक्कत नहीं है। साठ नंबर वाला पार्ट भी तैयार करेंगे, पार्ट बी भी तैयार करेंगे बढ़िया तरीके से। अब बात करें कि नेगेटिव मार्किंग अप्लाई है। <clears throat> Negative marking वही सेम एज रहने वाली है कि अगर आपका <clears throat> एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन गलत होता है तो 0.25 मार्क्स जो है भाई कटने वाला है। बिल्कुल, तो ये नेगेटिव मार्किंग का आपको ध्यान रखना है कि नेगेटिव मार्किंग इसके अंदर है भाई, नेगेटिव मार्किंग है। तो ये सारी की सारी इंफॉर्मेशन <clears throat> और क्वालिफाइंग मार्क्स भी इन्होंने दे रखे हैं, साथ में क्वालिफाइंग मार्क्स भी दे रखे हैं कि 50 परसेंट तो अनरिजर्व और ईडब्ल्यूएस वालों के लिए और 40 परसेंट दे रखा है एस सी एस टी और ओबीसी और पीडब्ल्यूबीडी कैंडिडेट के लिए। तो इतनी सारी इंफॉर्मेशन आपको इस R M L Ram Manohar Lohia वाली भर्ती के अंदर ध्यान रखना है। और 100 मार्क्स का पेपर और सीबीटी बेस्ड पेपर होने वाला है। तो सारी की सारी चीज़ें मैंने आपको इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन के थ्रू बताई है। और अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।